प्रतियोगिता हुई तो वहां पर एक बाबूजी आपके जैसा ही, आप नहीं थे लेकिन आपके जैसा ही था, वो भी पहुंच गया। तो वहां जो लड़की प्रथम आई उसने घोषणा की कि जो भी आज कुतुब मीनार की दो मंजिलें चढ़ के छलांग लगा देगा मैं उसके गले में वरमाला डाल दूंगी। शंभू भी निकला, इसने कोशिश की, कुतुब मीनार की ऊंचाई देख के चुपचाप पीछे हट गया। अनुज त्यागी भी पहुंचे, डॉक्टर होने के बाद, दो बच्चों के बाप होने के बाद प्रयास किया, पीछे हट गए। मैंने भी प्रयास किया, ताली बजाओ, सही बोल रहा हूं। कुतुब मीनार की ऊंचाई देख के डर गए, बाबूजी जैसा आदमी। कुतुब मीनार देखी, सुंदरी देखी, दूसरी बार भी सुंदरी ही देखी। कुतुब मीनार की तरफ चले, लोगों ने बहुत जो, जोश से तालियां बजाई कि देखो बूढ़ा आदमी। अंदर गए, दो सीढ़ियां चढ़े और छलांग लगा दी। लड़की हंसने लगी, बोली वादा ये किया था कि दो मंजिलों से चढ़ के छलांग लगाओगे तब माला पड़ेगी। बोली मैडम ये तो हमें भी पता है दो मंजिलों से नहीं कूद सकते इस उम्र में, लेकिन दो सीढ़ियों से कूद कर तुझे ये एहसास कराने हैं कि तेरे चाहने वालों में हम भी हैं।
आहा,
तो आप वही,
वाह भाई वाह, जिंदाबाद।
ये वही है। तेरी आवाज सुनकर दिल ही दिल में मुस्कुराता हूँ।
हाँ
मेरी आवाज अच्छी हो जाए आपकी तालियों से, बस ये चाहता हूँ सुनना। तेरी आवाज सुनकर दिल ही दिल में मुस्कुराता हूँ, तेरी आवाज ना आए तो पल में टूट जाता हूँ। अब उठेंगी तालियां। तेरी आवाज ये मेरी किसी दिन जान ले लेगी, संभाले पूरा आगरा। तेरी आवाज ये मेरी किसी दिन जान ले लेगी, तेरी आवाज सुनकर सांस लेना भूल जाता हूँ।
वाह वाह
कमजोर तालियां हैं थोड़ी आपकी। सुनिएगा प्यार क्या है मैं बताना चाहता हूं। बलराम भैया चैतन्य होकर सुनना, अभी आपकी उम्र आउटडेटेड नहीं हुई है।
जी
किसी की याद जब आए वही तो प्यार होता है। थोड़ा सा मंदा, नहीं नहीं आप नहीं, उसका स्वर बंद कर दे पीछे से, उसके मुंह पर ढक्कन रख दे। किसी की याद जब आए, बहुत अच्छा मुक्तक मन से सुनिए, वही तो प्यार होता है। कोई दिल को यूं ही भाए, वही तो प्यार होता है।
हाँ
आपकी तालियां तय करेंगी प्यार क्या होता है सुनने के बाद। किसी की याद जब आए वही तो प्यार होता है, कोई दिल को यूं ही भाए वही तो प्यार होता है। समझ कर सोच कर तो सिर्फ सौदा ही किया जाए। पूरा सभागार ऊर्जा दे।
हाँ।
समझ कर सोच कर तो सिर्फ सौदा ही किया जाए, जो ना समझी में हो जाए वही तो प्यार होता है।
वाह वाह,
जो ना, अरे सर मुफ्त अली सर प्रणाम सर, वाह वाह, अरे सर बहुत बहुत धन्यवाद। मैं देख रहा था एक आपके गले में है, ये आएगा मुझ तक। सुनिएगा चार पंक्ति। कजा कहते हैं मौत को। अब मैं आपको कुछ दर्शन के मुक्तक सुनाना चाहता हूँ।
स्वागत है।
मुमताज पहली बार सुनोगे, किसी ने सुना नहीं इसलिए। कजा आती है पल पल, जिंदगी मुश्किल से आती है। हमारी आपकी कजा आती है पल पल, जिंदगी मुश्किल से आती है।
वाह।
उधर क्या देख रहा है, उधर जाने का नहीं, वो जो बुलाती है। कजा आती है पल पल, जिंदगी मुश्किल से आती है। अगर हंसना भी चाहूं तो हंसी मुश्किल से आती है।
वाह।
इस बार संभालना, थोड़ा सा उल्लास देना। उसी का नाम होठों पर, उसी को है दुआ दिल से, जिसे शायद हमारी याद भी मुश्किल से आती है।
वाह वाह,
बेटा हंसने पर एक शेर सुन तू मेरा, मुक्तक अच्छा लगेगा, तेरी उम्र है, हंस। बहुत दुश्वार सा हंसना हंसाना हो गया अब तो। शालीनता कविता में कैसे निभानी है देखना। बहुत दुश्वार सा हंसना हंसाना हो गया अब तो, अंधेरों से भी एक रिश्ता पुराना हो गया अब तो। जिसे पल भर भी आंखों से जुदा होने न देता था।
हाँ।
समझो तो, जिसे पल भर भी नजरों से जुदा होने न देता था, उसे देखे हुए भी एक जमाना हो गया अब तो।
वाह जिंदाबाद।
बहुत लिखे हैं प्यार पर, आज इतना ही काफी है। मैं चार पांच अच्छे मुक्तक सुनाकर आपके बीच से अपना स्थान लेता हूं, चूंकि समय बहुत हो गया, सुनिएगा। अब चार मुक्तक मेरे जीवन की कमाई जो है वो पढ़ना चाहता हूं। बड़े दानिश्वर लोग बैठे हैं, सुन लीजिएगा। बाबूजी दो मिनट बैठ के सुन लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ, इन्हें घर भेजूंगा आपके, बैठो आप। नहीं आप इधर मत समझना, मैं इसे भेजूंगा, ये खुश हो गए होंगे जी। जो माला, थोड़ी तालियां अच्छी कविता के लिए। मैं इसलिए बोल रहा हूं बाबूजी, मिलते हैं पर मिलके बात नहीं करते, करते हैं तो दिल से बात नहीं करते।
हाँ।
पहले वक्त नहीं था बच्चों की खातिर, वक्त मिला, अब बच्चे बात नहीं करते।
आ,
थोड़ी बहुत भी कविता के लिए बैठे हैं तो थोड़ी तालियां दे देना, बहुत अच्छा बोलने वाला हूं। मिलते हैं पर मिलके बात नहीं करते, करते हैं तो दिल से बात नहीं करते। पहले वक्त नहीं था बच्चों की खातिर, वक्त मिला, अब बच्चे बात नहीं करते। खुद से ही बतियाता रहता है अक्सर, उसके अपने उससे बात नहीं करते।
आ, वाह।
कविता समाधान देती है समस्या के साथ में। खुद से ही बतियाता रहता है अक्सर, उसके अपने उससे बात नहीं करते। उसने कितनी बातें की थी अपनों से, अब कहता है अपनी बात नहीं करते।
हम्म। आ, वाह वाह
थोड़ी सी तालियां बचे तो इन दो पंक्तियों के लिए बचाना, आज की शाम में कुछ अच्छा देने का प्रयास रहेगा।
वाह।
उसने कितनी बातें की थी अपनों से, अब कहता है अपने बात नहीं करते। पैसे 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 करने वाले सुन, इंसानों से पैसे बात नहीं करते,
हाँ, अच्छी बात है दादा, वाह
इंसानों से पैसे बात नहीं करते। दो तीन सुन लीजिए और एक अच्छा मन है उसके बाद। हाँ बेटा कोई बात नहीं, बहुत अच्छा समय दिया आपने, thank you बेटा। तुम अधूरी बात सुनकर चल दिए, मेरी कविता है, सब गाते हैं। हाँ बेटा अच्छी बात है कि ये अच्छी बात है कि आपके घर से कॉल आया है बेटा, वरना इस उम्र में किसी के घर से फोन आ जाए। नहीं नहीं ऐसा वैसा कुछ नहीं है बेटा। मेरा तो मतलब एक आदमी ने एक आदमी के घर के दरवाजे में बेल बजाई, अंदर से एक आठ दस साल का आया, चौदह साल का जैसा ये है वो आठ दस साल का था। बोला बेटा पापा हैं? बोला नहीं है, बाजार गए। मम्मी? मम्मी ऑफिस गई है। बोले मम्मी ऑफिस? बोले हाँ काम करती है। बहन? बोले स्कूल गई है। भैया खेलने गया। आदमी बोला तू सारे लोग घर के बाहर हैं, तू ही क्या कर रहा है? बोला मेरा कौन सा घर है, मैं अभी खुद दोस्त के घर बैठा हूँ। <laughs> ताली बजा दो, सुनो भाई।
वाह।
कुछ भी नहीं बेटा, मैं तो नेचुरल बात कर रहा हूँ। मैंने लिखा था तुम अधूरी बात सुनकर चल दिया। आपने बहुत सुना होगा, बहुत लोग सुनाते हैं इन पंक्तियों को। जो सुना तुमने अभी तक अनसुना इससे अधिक है, जो कहा मैंने अभी तक अनकहा इससे अधिक है।
हाँ।
मैं तुम्हारी और अपनी ही कहानी लिख रहा था, वक्त ने जो की थी मुझ पर मेहरबानी लिख रहा था। पत्र मेरा अंत तक पढ़ते तो तुम्हें मालूम होता मैं तुम्हारे नाम अपनी जिंदगानी लिख रहा था।
वाह वाह
मैं तो कितना कितना लिखा है, ये आज याद आ गया। तो तीन अच्छे मुक्तक सुनाता हूँ, अब बहुत ही मन का सुन लीजिए। जो लोग बैठे हैं उन्हें उनका प्यार मिल जाए, क्योंकि मेरा समय है इसलिए सुन लीजिए कि मैंने तुझको अपना समझा। बातचीत में शायरी कहाँ से निकल आती है। मैंने मुमताज, मैंने तुझको अपना समझा, तू क्या निकला मैं क्या समझा।
वाह।
आपका चिंतन चाहिए, कोई नहीं है जिसने मुझको मैं जैसा हूं वैसा समझा।
वाह।
कोई कौन किससे बोल रहा है कुछ नहीं है, लेकिन आप अचानक खड़े हो जाएंगे, सुनिएगा। मैंने तुझको अपना समझा, तू क्या निकला मैं क्या समझा। कोई नहीं है जिसने मुझको मैं जैसा हूं वैसा समझा, मुझको समझा सबके जैसा, मुझको समझा सबके जैसा, तूने मुझको कितना समझा।
वाह।
तूने, अब आपका चिंतन थोड़ा बढ़े, तूने मुझको कि, कितना समझा।
वाह।
समझा तो दुनिया को मैं भी, समझा तो दुनिया को मैं भी, लेकिन रफ्ता रफ्ता समझा अपना हिस्सा मांग रहा है जिसको अपना हिस्सा
आह है, वाह दादा वाह वाह।
अपना हिस्सा मांग रहा है जिसको अपना हिस्सा समझा।